नमस्कार, Money9 के वीकेंड स्पेशल शो कंपनी नामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं संदीप ग्रोवर। इस शो में हम आपको बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट और स्टार्टअप जगत से जुड़ी बड़ी खबरों की जानकारी देते हैं। साथ ही हमारा एक खास सेगमेंट है ऑन the radar, जिसके जरिए हम आपको कॉर्पोरेट्स की विवादों से जुड़ी खबरों से भी रूबरू करवाते हैं। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं इस हफ्ते की खबरों का सफर। पहले जान लेते हैं कॉर्पोरेट से जुड़ी बड़ी सुर्खियां। करीब डेढ़ लाख करोड़ रुपए की संपत्ति वाला Bajaj Group अब हेल्थ केयर सेक्टर में उतरने की तैयारी कर रहा है। इसके तहत देश के सभी मेट्रो शहरों में हॉस्पिटल चेन की स्थापना की जाएगी। फिलहाल ये प्लान शुरुआती स्टेजेस में है और Bajaj Group एक बार में बड़ी रकम लगाने के बजाय नए बिजनेस के प्रदर्शन के आधार पर कई चरणों में निवेश करने की योजना पर काम कर रहा है। यानी कि हॉस्पिटल्स फेज वाइज धीरे धीरे खोले जाएंगे। माना जा रहा है कि हेल्थ केयर बिजनेस के लिए एक नई कंपनी बनाई जाएगी, जिसकी देखरेख मुकुंद लिमिटेड में कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी के हेड नीरव बजाज कर रहे हैं। ये Bajaj Group का पहला बड़ा मेजर डाइवर्सिफिकेशन होगा। पाँच अगस्त को ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी बजाज ऑटो का शेयर करीब पौने दो परसेंट की कमजोरी के साथ नौ हज़ार चार सौ पचास रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, Adani ग्रुप की कंपनियां इस हफ्ते कई खबरों के चलते फोकस में रही। पहली खबर ये थी कि पिछले हफ्ते बंद हुए Adani एनर्जी के एक अरब डॉलर के क्यूआईपी इशू में I N Q holdings, S B I funds, Citi group सबसे बड़े खरीदार थे। इस क्यूआईपी इशू में एक सौ बीस से ज्यादा निवेशकों ने हिस्सा लिया था। इन निवेशकों में अरबपति स्टैनली ड्रकमिलर के फैमिली ऑफिस के नेतृत्व वाली इन्वेस्टमेंट फर्म्स ने भी पैसा लगाया था। पाँच अगस्त को Adani एनर्जी के शेयर में पौने आठ परसेंट की कमजोरी के साथ एक हज़ार एक सौ चौंसठ रुपये साठ पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति देखने को मिली। दूसरी खबर ये थी कि गौतम Adani ने उत्तराधिकार योजना की घोषणा की है। ब्लूमबर्ग के साथ इंटरव्यू में गौतम Adani का खुलासा किया कि उनकी सत्तर साल में पदभार छोड़ने की योजना है। फिलहाल गौतम Adani बासठ साल के हैं और Adani ग्रुप के चेयरमैन हैं। इस योजना के मुताबिक दो हज़ार तीस के दशक की शुरुआत में वो अपने वारिसों को कारोबार सौंपेंगे। इन वारिसों में उनके बेटे करण और जीत के अलावा भतीजे प्रणव और सागर के पास कमान जाएगी। इन चारों के पास ग्रुप की अलग-अलग कंपनियों की कमान अभी भी है। पाँच अगस्त को Adani एंटरप्राइजेस का शेयर करीब साढ़े चार परसेंट और Adani ग्रीन का शेयर करीब छह परसेंट की कमजोरी लेकर एक हज़ार सात सौ अड़सठ रुपये के स्तर पर बंद हुआ था। तीसरी खबर ये थी कि अंबुजा सीमेंट्स बिहार में छह एम टी पी ए की सीमेंट ग्राइंडिंग यूनिट लगाएगी, जिस पर एक हज़ार छह सौ करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। निवेश की ये रकम इंटरनल अक्रूअल्स यानी आंतरिक स्रोतों से आएगी। ये प्रोजेक्ट तीन चरणों में बनेगा, जिसमें एक हज़ार एक सौ करोड़ रुपए की लागत से दो पॉइंट चार एम टी पी ए का पहला चरण दिसंबर दो हज़ार पच्चीस में पूरा करने का लक्ष्य तय किया गया है। पाँच अगस्त को अंबुजा सीमेंट्स के शेयर में करीब पौने तीन परसेंट की गिरावट के साथ छह सौ पैंतीस रुपये।
चालीस पैसे के स्तर पर कारोबार का अंत हुआ। 8 अगस्त को खबर थी कि Adani एंटरप्राइजेस ने दुबई में ग्लोबल एयरपोर्ट्स ऑपरेटर नाम की स्टेप डाउन सब्सिडरी की स्थापना की है। दरअसल Adani एंटरप्राइजेस की subsidiary company Adani airport holdings ने अपनी सब्सिडरी कंपनी का गठन किया है। इस सब्सिडरी कंपनी के जरिए भारत के बाहर एयरपोर्ट्स को चलाने के लिए अधिग्रहण और इन्वेस्टमेंट ऑपरेशंस का कामकाज किया जाएगा। 8 अगस्त को Adani एंटरप्राइजेस के शेयर में करीब आधा परसेंट की कमजोरी के साथ तीन हजार एक सौ बहत्तर रुपये पचपन पैसे के स्तर पर कारोबारी सत्र की क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, Infibeam Avenues ने रेडिफ डॉट कॉम इंडिया का चौवन परसेंट हिस्सा खरीदने की घोषणा की है। 25 करोड़ रुपए का यह सौदा अगले 90 दिन में पूरा होने की उम्मीद है। कंपनी का कहना है कि यह अधिग्रहण उसके लिए एक बड़ा मील का पत्थर है और इस अधिग्रहण के जरिए कंपनी की main stream news, cloud based enterprise email storage और कोलैबोरेशन प्लेटफॉर्म के समर्थन से एग्रीगेटर के रूप में consumer facing digital financial service की शुरुआत हुई है। 5 अगस्त को Infibeam Avenues का शेयर करीब सवा दो परसेंट गिरकर इकतीस रुपये अट्ठावन पैसे पर बंद हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर तैंतीस रुपये उनचालीस पैसे तक भी उछल गया था। अगली खबर, Samvardhana Motherson का शेयर इस हफ्ते दो खबरों के चलते फोकस में था। 5 अगस्त को खबर थी कि Samvardhana Motherson इंटरनेशनल यानी SAMIL ने JV company Motherson auto solutions में चौंतीस परसेंट हिस्सा दो सौ छत्तीस पॉइंट पाँच करोड़ रुपए में खरीदने को मंजूरी दे दी है। ये हिस्सेदारी जेवी पार्टनर सोजिट्स कॉर्प से subsidiary company Samvardhana Motherson innovative solutions यानी SMISL की ओर से खरीदी जाएगी। 5 अगस्त को Samvardhana Motherson का शेयर साढ़े आठ परसेंट की बड़ी गिरावट लेकर एक सौ छिहत्तर रुपये चौरासी पैसे के स्तर पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर एक सौ सत्तर रुपये इकतीस पैसे तक भी फिसल गया था। 6 अगस्त को मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर थी कि Samvardhana Motherson इंटरनेशनल आईफोन बनाने वाली अमेरिका की दिग्गज कंपनी एप्पल के भारत के सप्लाई चेन नेटवर्क में शामिल हो गई है। स्मार्टफोन्स के लिए ग्लास सप्लाई करने वाली हांगकांग की global company BIEL crystal manufactory के साथ मिलकर यह कंपनी एप्पल के सप्लाई चेन नेटवर्क में शामिल हो सकती है। बता दें कि जनवरी 2024 में ही कंपनी ने BIEL crystal manufactory के साथ करार किया था। 6 अगस्त को Samvardhana Motherson का शेयर हल्की बढ़त के साथ एक सौ पचहत्तर रुपये चौरासी पैसे पर बंद हुआ। हालांकि इंटरडे में शेयर एक सौ पिचासी रुपये पिचासी पैसे तक भी उछल गया था। अगली खबर, IDBI Bank के छह हजार एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए के एनपीए पोर्टफोलियो को खरीदने के लिए ओमकारा एआरसी ने सफल बोली लगाई है। IDBI Bank के एसेट्स के अधिग्रहण और उनको मैनेज करने के लिए सरकार ने एसएएसएफ नाम के स्पेशल पर्पस व्हीकल यानी एसपीवी का गठन किया था। एसएएसएफ के इन एसेट्स को खरीदने की दौड़ में ओमकारा एआरसी के अलावा एनएआरसीएल यानी बैड बैंक भी शामिल था। IDBI Bank के 29 एनपीए अकाउंट्स की 3 अगस्त को नीलामी की गई थी, जिसके लिए 13 जुलाई को एक्सप्रेशंस ऑफ इंटरेस्ट यानी ईओआई मंगवाए गए थे। इस नीलामी के लिए 642 करोड़ रुपए का रिजर्व प्राइस तय किया गया था, लेकिन ओमकारा एआरसी ने अपनी बोली की रकम को बढ़ाकर छह सौ बावन करोड़ रुपए कर दिया, जिसके बाद उसे सफल बीडर घोषित कर दिया गया था। 5 अगस्त को IDBI Bank के शेयर में साढ़े छह परसेंट की कमजोरी के साथ चौरानवे रुपये बीस पैसे के स्तर पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली।
अगली खबर, कर संकट से जूझ रहे Jaypee Group ने अपनी फ्लैगशिप कंपनी Jaiprakash Associates यानी जल को दिवालिया होने से बचाने के लिए वर्दे पार्टनर्स, एरेस, सेरबरस और हिल हाउस जैसे ग्लोबल क्रेडिट फंड्स का दरवाजा खटखटाया है। इन फंड से Jaypee Group की दस हजार करोड़ रुपए की हाई कॉस्ट फाइनेंसिंग जुटाने के लिए बातचीत चल रही है। आईसीआईसीआई बैंक की अगुवाई वाले बैंकों की अर्जी के बाद तीन जून को एनसीएलटी ने Jaiprakash Associates के खिलाफ दिवालिया प्रक्रिया शुरू करने से जुड़ी अर्जी को स्वीकार कर लिया था। हालांकि एक रिपोर्ट के मुताबिक जल के लैंड अथॉरिटीज के साथ चल रहे विवादों से क्रेडिट फंड से मोलतोल करने में मुश्किल हो सकती है। Jaypee Group की अपनी कर्ज को रीफाइनेंस करने के लिए पूंजी जुटाने की योजना है, जिसके बाद अपने एसेट्स की बिक्री के जरिए कर्ज घटाने की भी मंशा है। पाँच अगस्त को JP Associates के शेयर में पाँच परसेंट के अपर सर्किट पर नौ रुपये छिहत्तर पैसे पर कारोबार का अंत देखने को मिला। अगली खबर, मंगलवार छह अगस्त को Zydus Wellness के सत्रह लाख शेयरों या करीब पौने तीन परसेंट हिस्से की बड़ी ब्लॉक डील हुई। एनएसई पर मौजूद ब्लॉक डील के आंकड़े बताते हैं कि private equity firm True North की सहयोगी कंपनी थ्रेप्सी केयर ने दो हज़ार दो सौ एक रुपये चालीस पैसे के औसत भाव पर इस डील के जरिए तीन सौ चौहत्तर पॉइंट दो चार करोड़ रुपए में अपनी हिस्सेदारी बेची है। इस हिस्सा बिक्री के बाद ट्रू नॉर्थ की कंपनी में हिस्सेदारी दस पॉइंट एक दो परसेंट से घटकर करीब साढ़े सात परसेंट पर आ गई है। इस ब्लॉक डील में क्वांट म्यूचुअल फंड का नाम खरीदार के रूप में सामने आया है। छह अगस्त को Zydus Wellness के शेयर में हल्की गिरावट के साथ दो हज़ार दो सौ बीस रुपये पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ, पर ब्लॉक डील होने के बाद शेयर शुरुआती कुछ मिनटों में ही दो हज़ार तीन सौ साठ रुपये तक भी उछल गया था। अगली खबर, मंगलवार छह अगस्त को Akums Drugs and Pharmaceuticals के IPO के तहत जारी शेयरों की बाजार में लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग ठीक ठाक रही। एनएसई पर Akums Drugs की सात सौ पच्चीस रुपये प्रति शेयर के भाव पर लिस्टिंग हुई, यानी कि इशू प्राइस से करीब पौने सात परसेंट प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई, क्योंकि IPO का इशू प्राइस छह सौ उनासी रुपये प्रति शेयर था। इस IPO को निवेशकों से रिस्पांस काफी अच्छा मिला था। यह IPO कुल साढ़े तिरसठ गुना सब्सक्राइब हुआ था, जिसके जरिए कंपनी ने कुल एक हजार आठ सौ छप्पन करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। अच्छे रिस्पांस के चलते लिस्टिंग के बाद दिन के दौरान शेयर में खरीदारी बढ़ती हुई नजर आई और कारोबार के अंत में Akums Drugs का शेयर सात सौ सतानवे रुपये पचास पैसे के स्तर पर बंद हुआ, जो कि सात सौ पच्चीस रुपये के ओपनिंग प्राइस के मुकाबले दस परसेंट के अपर सर्किट पर था और छह सौ उनासी रुपये के इशू प्राइस के मुकाबले करीब साढ़े सत्रह परसेंट के प्रीमियम पर है। अगली खबर, सरकारी रेलवे कंपनी IRFC की ओर से जारी एनुअल रिपोर्ट के मुताबिक ये कंपनी रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स में निवेश के मौके तलाश रही है। इन प्रोजेक्ट्स में dedicated freight lines, high speed rail corridors के साथ साथ मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क्स भी शामिल हैं। इसके अलावा कंपनी रेलवे नेटवर्क के लिए नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्सेज में निवेश के भी मौके तलाश रही है। छह अगस्त को IRFC के शेयर में एक परसेंट की गिरावट के साथ एक सौ सतहत्तर रुपये पचास पैसे पर कारोबार का अंत हुआ। हालांकि दिन के दौरान शेयर एक सौ सतासी रुपये तक भी चढ़ गया था।
अगली खबर, मार्केट रेगुलेटर सेबी के मिनिमम पब्लिक शेयर होल्डिंग यानी एमपीएस नियम को पूरा करने के लिए सरकार मौजूदा वित्त वर्ष के दौरान भारतीय जीवन बीमा निगम यानी LIC में अपनी पाँच परसेंट हिस्सेदारी बेच सकती है। सरकार के पास फिलहाल LIC की साढ़े छियानवे परसेंट हिस्सेदारी है। मई 2022 में आए IPO के जरिए सरकार ने LIC में अपनी साढ़े तीन परसेंट हिस्सेदारी बेची थी। हिस्सेदारी का एक छोटा हिस्सा बेचने के लिए सरकार फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर यानी एफपीओ और क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल प्लेसमेंट यानी क्यूआईपी जैसे विकल्पों पर विचार कर रही है। सात अगस्त को LIC के शेयर में चार परसेंट से ज्यादा की मजबूती के साथ एक हजार एक सौ चौबीस रुपये पर कारोबारी सत्र की समाप्ति हुई। अगली खबर, मंगलवार 6 अगस्त की शाम को जारी पहली तिमाही के नतीजों के साथ Tata Power के बोर्ड ने लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड कंपनी के ग्लोबल डिपॉजिटरी शेयर्स यानी जीडीएस की डीलिस्टिंग के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी। इन शेयरों में कम एक्टिविटी के चलते ये फैसला लिया गया है। मार्च 2024 तक कंपनी के तीन सौ बासठ डिपॉजिटरी शेयर्स हैं जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में सिटी बैंक को इशू किए गए थे। साथ ही खबर यह भी थी कि कंपनी की खोरलोचू हाइडर पावर प्रोजेक्ट यानी KHPL में 40 परसेंट हिस्सा खरीदने की योजना है। ये हिस्सेदारी 830 करोड़ रुपए की रकम में खरीदी जाएगी। ये हिस्सेदारी एक या उससे ज़्यादा चरणों में खरीदी जा सकती है। माना जा रहा है कि सौदे का पहला चरण छह महीने के अंदर पूरा हो सकता है। दरअसल कंपनी की भूटान में 600 मेगावाट का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगाने की योजना है, जिसके तहत ये हिस्सेदारी खरीदी गई है। 6,900 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले इस हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के लिए Tata Power ने ड्रक ग्रीन पावर कंपनी के साथ करार भी कर लिया है। सात अगस्त को Tata Power के शेयर में मजबूत बाजार में भी करीब डेढ़ परसेंट की कमजोरी के साथ चार सौ इकतीस रुपए पर कारोबार की क्लोजिंग देखने को मिली। अगली खबर, निजी क्षेत्र के YES Bank में हिस्सेदारी खरीदने की दौड़ से जापान की दिग्गज वित्तीय कंपनी मिजुहो बाहर हो गई है। अब इस दौड़ में केवल दो दावेदार एसएमबीसी और एमिरेट्स एनबीडी बचे हैं। संपत्ति के हिसाब से भारत का छठवां सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक एक नए मालिक की तलाश कर रहा है। चार साल पहले आरबीआई ने YES Bank को डूबने से बचाया था, जिसमें एसबीआई समेत कई सरकारी और निजी बैंकों ने इस प्राइवेट बैंक में हिस्सेदारी खरीदी थी। एसबीआई के पास YES Bank की करीब 25 परसेंट हिस्सेदारी है, जिसे बेचने को लेकर मार्च 2024 में लॉक इन खत्म हो गया है और 29 अप्रैल को एसबीआई को अपना हिस्सा बेचने के लिए सरकार से भी मंजूरी मिल चुकी है। 7 अगस्त को YES Bank के शेयर में करीब चार परसेंट की मजबूती के साथ दिन के उच्चतम स्तर के करीब चौबीस रुपये चौदह पैसे पर कारोबार की समाप्ति हुई। अगली खबर, बुधवार 7 अगस्त को जारी हुए तिमाही नतीजों के साथ AIA Engineering के बोर्ड ने शेयर बायबैक के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी। टेंडर रूट के जरिए होने वाले इस बायबैक पर कंपनी 500 करोड़ रुपए का खर्च करेगी। ये बायबैक पाँच हजार रुपए प्रति शेयर के भाव पर होगा, जो कि मंगलवार 6 अगस्त के क्लोजिंग प्राइस से 12 परसेंट के प्रीमियम पर है। बता दें कि ये कंपनी की ओर से अब तक का पहला शेयर बायबैक होगा। बजट 2024 में बायबैक पर टैक्स के नियमों में बदलाव के बाद करीब दर्जन भर कंपनियां शेयर बायबैक लाने की घोषणा कर चुकी हैं। 7 अगस्त को AIA Engineering के शेयर में करीब आधा परसेंट की मजबूती के साथ चार हजार चार सौ इक्यासी रुपये पर कारोबार की समाप्ति हुई, पर दिन के दौरान शेयर चार हजार छह सौ सत्तानवे रुपये तक भी उछल गया था।
अगली खबर, बुधवार 7 अगस्त को Suzlon Energy ने रेनोम एनर्जी का छिहत्तर फीसदी हिस्सा 660 करोड़ रुपए में खरीदने की घोषणा की है। यह हिस्सेदारी संजय गोडावत ग्रुप यानी एसजीजी से दो चरणों में खरीदी जाएगी। पहले चरण में इक्यावन परसेंट हिस्सा 400 करोड़ रुपए में और अगले 18 महीने में अतिरिक्त 25 परसेंट हिस्सा 260 करोड़ रुपए में खरीदा जाएगा। इस अधिग्रहण की घोषणा के बाद कंपनी के सीईओ जेपी चलसानी ने कहा कि रेनोम एनर्जी का कंपनी में मर्जर नहीं होगा, यानी कि रेनोम एनर्जी को एक इंडिपेंडेंट एंटिटी के रूप में चलाया जाएगा। साथ ही रेनोम एनर्जी के ओएमएस बिजनेस से Suzlon के कारोबार को वित्तीय स्थिरता मिलेगी। आपको बता दें कि रेनोम एनर्जी देश की सबसे बड़ी multi brand operations and maintenance services यानी एमबीओएमएस कंपनी है, जिसके पास एक हज़ार सात सौ बयासी मेगावाट विंड, एक सौ अड़तालीस मेगावाट सोलर और पाँच सौ बहत्तर मेगावाट बीओपी क्षमता है। रेनोम एनर्जी सात राज्यों में चौदह कंपनियों के एसेट्स को मेंटेन करती है। सात अगस्त को Suzlon Energy के शेयर में पाँच परसेंट के अपर सर्किट पर उनहत्तर रुपये अट्ठावन पैसे के स्तर पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। अगली खबर, गुरुवार 8 अगस्त को Protean eGov Technologies के 12 लाख शेयरों या करीब सवा तीन परसेंट हिस्से की बड़ी ब्लॉक डील हुई। एक हज़ार आठ सौ पाँच रुपये प्रति शेयर के भाव पर हुई इस ब्लॉक डील की वैल्यू 236 करोड़ रुपए आंकी गई है। इस ब्लॉक डील के जरिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक ने अपनी पूरी तीन पॉइंट शून्य नौ फीसदी हिस्सेदारी दो सौ पच्चीस करोड़ रुपए में बेच दी है। ये शेयर एक हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये उनासी पैसे के औसत भाव पर बेचे गए हैं। 8 अगस्त को Protean eGov Technologies के शेयर में करीब सवा एक परसेंट की बढ़त के साथ एक हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपये पैंतालीस पैसे पर क्लोजिंग देखने को मिली। हालाँकि इंटरडे में शेयर एक हज़ार सात सौ इक्यानवे रुपये बीस पैसे तक भी फिसल गया था। अगली खबर, Godrej Consumer Products ने अगले वित्त वर्ष यानी एफ वाई ट्वेंटी सिक्स में पेट केयर कारोबार में एंट्री लेने की घोषणा की है। सात अगस्त की शाम को पहली तिमाही के नतीजे जारी करने के साथ कंपनी ने यह घोषणा की है। पाँच हजार करोड़ रुपए के पेट केयर मार्केट में कदम रखने के लिए कंपनी पाँच सौ करोड़ रुपए का निवेश करेगी, जो कि अगले पाँच साल में किया जाएगा। इस कारोबार के लिए गोदरेज ग्रुप की कंपनी Godrej Agrovet मैन्युफैक्चरिंग और are and D partner होगी। कंपनी की वित्त वर्ष दो हज़ार पच्चीस छब्बीस की दूसरी छमाही में इस कारोबार को शुरू करने की योजना है। आठ अगस्त को गोदरेज कंज्यूमर के शेयर में तीन परसेंट से ज्यादा की कमजोरी के साथ एक हज़ार चार सौ अट्ठावन रुपये तीस पैसे पर क्लोजिंग हुई। हालाँकि इंटरडे में शेयर एक हज़ार पाँच सौ चार रुपये पचानवे पैसे तक भी उछल गया था। वहीं Godrej Agrovet का शेयर एक परसेंट से ज्यादा गिरकर सात सौ छियानवे रुपये पर बंद हुआ, पर दिन के दौरान शेयर में आठ सौ सत्ताईस रुपये पचपन पैसे तक का भी उछाल देखने को मिला था। अगली खबर, गुरुवार 8 अगस्त को Ceigall India के शेयरों ने बाजार में कारोबार का आगाज किया और लिस्टिंग ठीक-ठाक देखने को मिली। एनएसई पर Ceigall India का शेयर चार सौ उन्नीस रुपये पर लिस्ट हुआ, यानी कि इशू प्राइस से साढ़े चार परसेंट प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई, क्योंकि IPO का इशू प्राइस चार सौ एक रुपये प्रति शेयर था। इस IPO को निवेशकों से ठीक-ठाक रिस्पांस मिला था। यह IPO कुल चौदह गुना के आसपास भरा था। हालाँकि उस हिसाब से लिस्टिंग पर वैसा रिस्पांस नहीं देखने को मिला। इस IPO के जरिए कंपनी ने कुल एक हज़ार दो सौ बावन पॉइंट छह छह करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। कारोबार के अंत पर Ceigall India का शेयर तीन सौ सतासी रुपये अस्सी पैसे पर बंद हुआ, जो कि चार सौ उन्नीस रुपये के ओपनिंग प्राइस से साढ़े सात परसेंट नीचे और चार सौ एक रुपये के इशू प्राइस से भी करीब सवा तीन परसेंट के डिस्काउंट पर था।
अगली खबर, देश की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज यानी RIL ने वित्त वर्ष 2023-24 में एक साल पहले की तुलना में अपने कर्मचारियों की संख्या करीब 11 परसेंट कम की है। पिछले साल करीब बयालीस हजार लोगों ने कंपनी का साथ छोड़ा है। कॉस्ट एफिशिएंसी ड्राइव और कम हायरिंग के कारण कर्मचारियों की संख्या घटती हुई नजर आई है। सबसे ज्यादा गिरावट रिटेल सेक्टर में आई है, जहां कंपनी के कई स्टोर बंद हुए हैं और विस्तार में भी कमी देखने को मिली है। 8 अगस्त को कारोबारी सत्र के अंत पर RIL के शेयर में एक परसेंट से ज्यादा की कमजोरी के साथ दो हजार आठ सौ छियानवे रुपये पैंतालीस पैसे पर क्लोजिंग हुई। अगली खबर, मंगलवार 6 अगस्त को Symphony के बोर्ड ने पहली तिमाही के नतीजों के साथ शेयर बायबैक के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी। बोर्ड ने टेंडर रूट के जरिए 2500 रुपए के भाव पर दो लाख पिचासी हजार शेयरों के बायबैक को मंजूरी दी है, जो कि कंपनी की कुल शून्य पॉइंट चार एक परसेंट हिस्से के बराबर है। इस शेयर बायबैक पर कंपनी की ओर से इकहत्तर पॉइंट चार करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। आपको बता दें कि बायबैक का प्राइस सोमवार 5 अगस्त के क्लोजिंग भाव से 103 परसेंट प्रीमियम पर है, क्योंकि सोमवार को शेयर बारह सौ तीस रुपये पाँच पैसे पर बंद हुआ था। इससे पहले 2023 में भी कंपनी ने दो हजार रुपये प्रति शेयर के भाव पर बायबैक किया था। बायबैक की खबर के चलते 6 अगस्त को शेयर ने 20 परसेंट का अपर सर्किट हिट किया और 8 अगस्त को भी शेयर में 15 परसेंट तक का उछाल देखने को मिला, यानी कि तीन दिन में शेयर में 40 परसेंट की तेजी देखने को मिली और दिन के दौरान शेयर ने एक हजार सात सौ अड़तालीस रुपये पचहत्तर पैसे का 52 वीक हाई भी छुआ था। अगली खबर, शुक्रवार 9 अगस्त को Ola Electric के IPO के तहत जारी शेयरों की लिस्टिंग हुई और लिस्टिंग एकदम सपाट हुई। एनएसई पर Ola Electric का शेयर छिहत्तर रुपए पर लिस्ट हुआ, यानी कि इशू प्राइस से बिना बदलाव के शेयर की लिस्टिंग हुई। इस IPO को निवेशकों से ठीक ठाक रिस्पांस मिला था। यह IPO कुल 4.3 गुना सब्सक्राइब हुआ था, जिसमें रिटेल का हिस्सा करीब 4 गुना और क्यूआईबी यानी संस्थागत निवेशकों का कोटा 5.3 गुना भरा था, पर एनआईआई का हिस्सा मात्र 2.4 गुना ही भरा था। इस IPO के जरिए कंपनी ने कुल 6,145 करोड़ रुपए की रकम जुटाई है। सपाट लिस्टिंग होने के बाद शेयर में जबरदस्त तेजी आई और शेयर में 20 परसेंट का उछाल देखने को मिला। कारोबार के अंत पर Ola Electric का शेयर इक्यानवे रुपये बीस पैसे पर बंद हुआ, जो कि छिहत्तर रुपए के ओपनिंग प्राइस और इशू प्राइस से 20 परसेंट के अपर सर्किट पर है। अगली खबर, गुरुवार 8 अगस्त की शाम को Mayur Uniquoters के बोर्ड ने तिमाही नतीजों के साथ शेयर बायबैक के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी। बोर्ड ने टेंडर रूट के जरिए 800 रुपए के भाव पर 5 लाख शेयरों के बायबैक को मंजूरी दे दी है, जो कि कंपनी की कुल 1.14 परसेंट हिस्सेदारी के बराबर है। इस शेयर बायबैक पर कंपनी की ओर से 40 करोड़ रुपए तक का खर्च किया जाएगा। आपको बता दें कि बायबैक का प्राइस गुरुवार 8 अगस्त के क्लोजिंग भाव से 27.4 परसेंट प्रीमियम पर है, क्योंकि गुरुवार को शेयर छह सौ अट्ठाईस रुपए के स्तर पर बंद हुआ था। इस बायबैक के लिए कंपनी ने 23 अगस्त रिकॉर्ड डेट तय की है। 9 अगस्त को Mayur Uniquoters के शेयर में करीब 6 परसेंट की मजबूती के साथ छह सौ चौंसठ रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर कारोबार की समाप्ति हुई। हालांकि दिन के दौरान शेयर छह सौ नब्बे रुपये तक भी उछल गया था।
तो इसी के साथ बीते कारोबारी हफ्ते की कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी बड़ी सुर्खियां हमने आपके सामने रख दी हैं और अब रुख करते हैं कॉर्पोरेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा है ऑन the radar के जरिए, और बढ़ते हैं पहली खबर की तरफ। प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने Religare Enterprises की subsidiary company Care Health Insurance के तीन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को समन भेजा है। इन तीनों को मनी लॉन्ड्रिंग मामले से जुड़ी जांच के सिलसिले में समन भेजा गया है। मुंबई पुलिस की इकोनॉमिक ऑफेंस विंग यानी ईओडब्ल्यू की ओर से दाखिल एफआईआर के आधार पर ईडी ने यह नया केस दाखिल किया है। इस एफआईआर में ईओडब्ल्यू ने कहा था कि मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े पूर्व निर्धारित अपराध के लिए जांच की आवश्यकता है। Religare Enterprises के एक शेयर होल्डर वैभव गावली की शिकायत और कोर्ट के निर्देश के आधार पर नवंबर 2023 में मुंबई पुलिस ने चीटिंग का केस फाइल किया था, जिसे बाद में इकोनॉमिक ऑफेंस विंग को ट्रांसफर कर दिया गया था। 5 अगस्त को Religare Enterprises के शेयर में पौने तीन परसेंट की गिरावट के साथ दो सौ सैंतीस रुपये पचपन पैसे पर कारोबार की क्लोजिंग हुई। अगली खबर, IDFC First Bank ने PC Jeweller के वन टाइम सेटलमेंट ऑफर यानी ओटीएस को मंजूरी दे दी है। रविवार 4 अगस्त को स्टॉक एक्सचेंजों को दी गई जानकारी के मुताबिक IDFC First Bank ने PC Jeweller की ओर से बकाया रकम के सेटलमेंट के लिए दाखिल प्रस्ताव को मंजूर कर दिया है। एफ वाई ट्वेंटी फोर की तीसरी तिमाही में बैंकों ने कंपनी के ओटीएस को अपने बोर्ड के सामने रखने के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दी थी। इसके बाद Q four F Y twenty four यानी वित्त वर्ष 2024 की चौथी तिमाही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई, करूर वैश्य बैंक और एक्सिस बैंक ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी थी। 5 अगस्त को PC Jeweller के शेयर में 5% के निचले सर्किट पर नब्बे रुपये सत्ताईस पैसे पर कारोबार का अंत हुआ, पर शेयर का इंटरडे हाई तिरानवे रुपये सैंतालीस पैसे था। अगली खबर, सोमवार 5 अगस्त को खबर थी कि पावर फाइनेंसिंग के कारोबार से जुड़ी सरकारी कंपनी PFC के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ने कंपनी की ओर से एसपी ग्रुप को दिए गए लोन पर चिंता जाहिर की है। इन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स ने कंपनी की ओर से इंफ्रा कारोबार के लिए दिए गए लोन पर सवाल खड़े किए हैं, क्योंकि इंफ्रा सेक्टर PFC के कोर बिजनेस का हिस्सा नहीं है। खबर यह भी थी कि 6 अगस्त को तिमाही नतीजों पर होने वाली कंपनी की बोर्ड बैठक में ये इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स विवाद खड़ा कर सकते हैं। बता दें कि PFC की ओर से एसपी ग्रुप के इंफ्रा सेगमेंट के लिए करीब 20,000 करोड़ रुपए के लोन को मंजूरी दी गई थी। 5 अगस्त को PFC के शेयर में साढ़े पांच परसेंट की कमजोरी के साथ चार सौ सतानवे रुपए चालीस पैसे के स्तर पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। अगली खबर, दिग्गज फार्मा कंपनी Lupin को महाराष्ट्र जीएसटी अथॉरिटी से छह सौ बहत्तर पॉइंट चार करोड़ रुपए की रिकवरी के लिए शो कोज नोटिस मिला है। इस रकम में टैक्स के साथ साथ पेनल्टी की रकम भी शामिल है। ये नोटिस जुलाई 2017 से मार्च 2022 की अवधि के लिए भेजा गया है। 6 अगस्त को Lupin का शेयर करीब 2% की गिरावट लेकर एक हजार नौ सौ नौ रुपये नब्बे पैसे के स्तर पर बंद हुआ था। अगली खबर, शुरुआती जांच करने के 8 साल बाद सीबीआई ने कोयला खनन के लिए पर्यावरण मंजूरी हासिल करने में हुए भ्रष्टाचार के आरोप में आदित्य बिरला ग्रुप की प्रमुख एल्यूमिनियम कंपनी Hindalco के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। सीबीआई का आरोप है कि Hindalco ने ओडिशा के सबसे ज्यादा प्रदूषित क्षेत्र झारसुगुड़ा में तालाबीरा वन माइन में कोयला खनन की अनुमति के लिए रिश्वत का सहारा लिया था। एफआईआर के मुताबिक खनन की अनुमति लेने के लिए कंपनी ने Ministry of Environment, Forest and Climate Change of India यानी के अधिकारियों को रिश्वत दी थी। भ्रष्टाचार के आरोप के बावजूद 7 अगस्त को Hindalco के शेयर में करीब तीन परसेंट की बढ़त के साथ छह सौ अट्ठाईस रुपये सत्तर पैसे के स्तर पर कारोबारी सत्र का अंत हुआ। तो कॉर्पोरेट जगत से जुड़ी इस हफ्ते की तमाम बड़ी खबरें हमने आपके सामने रख दी हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्टार्टअप स्पेस की स्टार्टअप अपडेट में और चलते हैं पहली खबर की तरफ। E commerce giant Amazon India के कंट्री मैनेजर और इंडिया हेड मनीष तिवारी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। आपको बता दें कि वो Amazon India के साथ पिछले आठ साल से कार्यरत थे। हालांकि वो अक्टूबर तक कंपनी के साथ बने रहेंगे ताकि ट्रांजिशन स्मूथ हो सके। गौरतलब है कि तिवारी का इस्तीफा उस समय आया है जब Amazon India को फ्लिपकार्ट, मीशो, ब्लिंकिट, इंस्टामार्ट और जेप्टो जैसी कंपनियों से तगड़ा कंपटीशन मिल रहा है। अगली खबर, देश की स्टार्टअप कंपनियों के ग्रुप ने कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया यानी CCI से दिग्गज टेक कंपनी गूगल की शिकायत की है। स्टार्टअप्स ने आरोप लगाया है कि ऑनलाइन विज्ञापन के बाजार में गूगल की तरफ से प्रतिस्पर्धा खत्म करने वाले हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, जिस वजह से स्टार्टअप कंपनियों और गूगल के बीच में खींचातान बढ़ गई है। अगली खबर, पाइन लैब्स की ओनरशिप वाले सेतु ने यूपीआई सेतु के नाम से UPI focus payments platform launch किया है। इस पेमेंट्स प्लेटफॉर्म के लॉन्च के लिए सेतु ने एक्सिस बैंक के साथ पार्टनरशिप की है। ये प्लेटफॉर्म डाइवर्स पेमेंट फीचर्स को सपोर्ट करता है। साथ ही ये प्लेटफॉर्म ट्रांजैक्शन सक्सेस रेट्स को भी बढ़ावा देगा। तो इसी के साथ कंपनीनामा के आज के एपिसोड में बस इतना ही। इस हफ्ते का शो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करें। अगर आपको इस हफ्ते का शो अच्छा लगा है तो अपने मित्र, सहयोगी, रिश्तेदारों को भी इस वीडियो का लिंक जरूर शेयर करें। तो अगले शनिवार की शाम को आपसे फिर मुलाकात होगी इसी समय नई खबरों के साथ। तब तक आप जुड़े रहिए Money9 के साथ। नमस्कार, शुभ रात्रि।